नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अवनीश और आप देख रहे हो S S A stock market. बात करेंगे इस वीडियो में एक शेयर के बारे में, तीन शेयर के बारे में, syncom formulation के बारे में बात करेंगे और यहीं पे हम लोग यहाँ पे Orient Green Power Company Limited के बारे में बात करेंगे और साथ में यहाँ पे axita cotton के बारे में बात करने वाले हैं। अब देखिए, कल मार्केट ओपन होने वाला है, कैसा उसके पहले इनमें एक्शन बन रहा है, कैसा मोमेंटम आ सकता है, आगे क्या करना है क्या नहीं करना है, उन्हीं के बारे में यहाँ पे हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। axita cotton का भी बहुत दिन हो गया वीडियो बनाए, तो इसको भी कवर कर देंगे। अब देखिए, axita cotton का अगर हम लोग पिछले मुहूर्त ट्रेडिंग का ये अगर हम लोग देखेंगे तो जीरो पॉइंट मतलब वही टू परसेंट की तेजी देखने के लिए मिली थी, थोड़ी सी मामूली सी। चौदह रुपये चालीस पैसे पे कैंडल क्लोज किया। सात lakh equity share total trade हुआ था, एक करोड़ रुपए के शेयर बाय सेल हुए थे और पचपन परसेंट का डिलीवरी परसेंटेज देखने के लिए इसमें हम लोग को मिला है। अब इसमें अगर हम लोग देखेंगे तो हाल फिलहाल का कोई भी यहाँ पे अपडेट आता हुआ हम लोगों को नहीं दिखा है। इसका मैं आपको बता दूं, रिजल्ट डेट भी अभी खास करके अनाउंस नहीं हुआ है। जब भी इसका रिजल्ट डेट आएगा मैं आप लोगों को सबसे पहले अपडेट दे दूंगा। हाल फिलहाल में कंपनी ने बोनस दिया था वन is to three के रेशियो में और उसका रिकॉर्ड डेट, एक्स डेट सब कुछ बीत चुका है, बोनस मिल चुका है, सब कुछ हो चुका है, ठीक है ना। जब ही इसका रिजल्ट डेट आएगा मैं आप लोगों को सबसे पहले अलग एक वीडियो बना के बता दूंगा कि हाँ रिजल्ट डेट आ गया, और जब रिजल्ट आएगा तब भी बात कर लेंगे। फिलहाल में अगर देखेंगे इसके फंडामेंटल के बारे में तो पाँच सौ करोड़ के मार्केट कैप वाली छोटी सी कंपनी है। करंट प्राइस चौदह साढ़े चौदह रुपये, छब्बीस रुपये का हाई है और यही चौदह रुपये का लो है। बुक वैल्यू देखेंगे तो लगभग एक रुपये अस्सी पैसे ट्रेड करा है, थोड़ा कम बुक वैल्यू देखने के लिए मिल रहा है। पी रेशियो की बात करेंगे सत्ताईस पे ट्रेड करा है। आर ओ सी अड़तीस परसेंट का, आर ओ ई पैंतीस परसेंट का, ये दोनों चीज़ बढ़िया है। फेस वैल्यू इसका जो है एक रुपया है, हाँ एक परसेंट के आसपास का कंपनी डिविडेंड भी देती है। बावन पैसे इसका जो है अर्निंग पर शेयर देखने के लिए मिल रहा है। डेट भी देखेंगे पच्चीस करोड़ का है, बाकी उसके अगेंस्ट में देखेंगे तो रिजर्व भी अड़तीस करोड़ का देखने के लिए मिल रहा है। साथ में एफ I I की होल्डिंग भी डेढ़ परसेंट के आस आसपास बढ़ी है और बयालीस परसेंट प्रमोटर की होल्डिंग है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन थोड़ा सा कम देखने के लिए हम लोगों को यहाँ पे मिल रहा है। अगर तीन साल का सेल्स ग्रोथ रेशियो इक्कीस परसेंट, तीन साल का प्रॉफिट ग्रोथ रेशियो छिहत्तर परसेंट, इस साल का सेल्स ग्रोथ रेशियो अस्सी परसेंट है और इस साल का प्रॉफिट ग्रोथ रेशियो एक परसेंट नीचे है। तो इस तरह से इसका फंडामेंटल देखने के लिए हम लोग को मिला है। अब देखिए चार्ट पे देखेंगे तो लगभग लगभग ये अपने ऑल टाइम लो पे ट्रेड कर रहा है। जहां तक मुझे चार्ट दिख रहा है दो हज़ार तेईस तक का ये दिखा रहा है अभी हमारा यहाँ पे, तो मतलब दिक्कत है अभी कुल मिला के लो पे ही ट्रेड कर रहा है। और डेली कैंडल के हिसाब से भी देखेंगे तो डेली कैंडल के हिसाब से भी देखेंगे तो इसी लेवल के आसपास ये हम लोगों को बोनस और स्पीड दिया था सितंबर के आसपास, और तब से जो है इसमें कंटिन्यू गिरावट नीचे के साइड में आ रही है। देखिए फंडामेंटल के बारे में बात करेंगे, ठीक है थोड़ा बहुत है, रिस्क ले सकते हैं। लॉन्ग टर्म का अगर आप लोगों को इन्वेस्टमेंट करना है पच्चीस रुपये, सत्ताईस रुपये, तीस रुपये, इस तरह के अगर आप लोगों को टारगेट चाहिए तो आप चाहो तो रिस्क ले सकते हो, लेकिन इससे भी बेहतर बेहतर शेयर हम लोगों को आगे मिल जाएंगे। आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आगे मैं बताता रहूँगा। या फिर एक नया मैं नया मतलब नहीं, वहीं सुपर स्टॉक एडवाइजर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, उस पर भी आप डिटेल कई सारे स्टॉक की वीडियो आएंगे बढ़िया बढ़िया शेयर की, ठीक है ना। तो ठीक है, आप चाहो तो वही पच्चीस रुपये तीस रुपये के टारगेट के लिए इसमें लंबे टाइम फ्रेम के लिए इन्वेस्ट कर सकते हैं। स्विंग ट्रेडिंग शॉर्ट टर्म के लिए इसमें कोई अभी जगह नहीं है, ठीक है ना। इसलिए मैं इसकी वीडियो भी नहीं बनाता, क्योंकि जब बोनस था तो बोनस का अपडेट देना था आप लोगों को, तो इसलिए वीडियो बनाता था। अब बोनस समाप्त हो चुका है, बोनस सब डिक्लेयर हो चुका है, मिल चुका है, तो इसलिए अब इसको मैं फॉलो नहीं करता हूँ। बोनस की वजह से ही मैं इसको जो है फॉलो करता था, वीडियो बनाता था। अब देखिए orient green power डेढ़ परसेंट पौने दो परसेंट की इसमें भी तेजी देखने के लिए मिली है। तेरह लाख इक्विटी शेयर इसमें भी टोटल ट्रेड हुआ है पिछले ट्रेडिंग सेशन में। ढाई करोड़ रुपए के शेयर बाय सेल टोटल हुए हैं और इकहत्तर बहत्तर परसेंट का डिलीवरी परसेंटेज देखने के लिए इसमें मिला है। तो इसमें तो बढ़िया है, डिलीवरी परसेंटेज इसमें बढ़िया देखने के लिए मिला है। ट्वेंटी परसेंट का सर्किल लिमिट भी है। देखेंगे अगर इसका हम लोग यहाँ पे orient green power का तो फंडामेंटल तो बाईस सौ करोड़ के मार्केट कैप वाली कंपनी है। बत्तीस रुपया इसका हाई है और चौदह रुपया लो है। सौ के पी पे मिल रहा है तो थोड़ा सा ज़्यादा पी है। बुक वैल्यू ठीक ठाक कह सकते हैं छः अठारह, तो तीन के बुक वैल्यू पे मिल रहा है। बुक वैल्यू इसका छः रुपये तिहत्तर पैसे है। छः के आर ओ सी पे मिल रहा है और चार का आर ओ ई है, तो थोड़ा सा R O C R O E भी इसका कम है। फेस वैल्यू दस रुपया है, डिविडेंड भी नहीं देती है कंपनी। तीस पैसा इसका अर्निंग पर शेयर है, सात सौ पचास करोड़ का डेट है और एक सौ तिरानवे करोड़ इसका जो है रिजर्व माइनस में देखने के लिए मिल रहा है। एफ आई आई की होल्डिंग मामूली सी बड़ी है। प्रमोटर की होल्डिंग देखेंगे तो यहाँ पे सत्ताईस परसेंट है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन छाछठ परसेंट का बढ़िया है, तो इसको देख लीजिएगा। अब इसमें क्या करना है, अब देखिए इसके चार्ट के बारे में बात करेंगे तो चार्ट इसका तो ठीक बना है, axita cotton के हिसाब से देखेंगे कंपेयर करके तो उससे बड़ी बेहतर बना है। तो इसमें भी आप लोग लॉन्ग टर्म के लिए पैंतीस रुपये के टारगेट के लिए खरीदारी यहाँ पे कर सकते हैं। अभी अठारह है तो अठारह उन्नीस के आसपास है, तो ये अठारह दूना छत्तीस, क्योंकि मैं बोला था आप लोगों को कि हर साढ़े सोलह सत्रह रुपये के डिप पे आप खरीदारी कर सकते हैं और अभी ये साढ़े सत्रह अठारह के आसपास गया भी था, तो इसमें व्यू ठीक है, इसमें आप खरीदारी कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। हाँ, अगर इसमें ब्रेक करता है लेवल वहीं सोलह रुपये साढ़े सोलह रुपये का, तो फिर सीधा सीधा ये जो है नौ दस रुपये के आसपास जाने की कोशिश करेगा। मतलब यहाँ से सीधा सीधा पचास परसेंट की गिरावट झेलनी पड़ेगी आप लोगों को, लेकिन ठीक है, ऊपर अच्छा रिटर्न भी हम लोगों को मिलने वाला है पैंतीस रुपये के आसपास का, सौ परसेंट के आसपास का, तो देख लीजिएगा। हालांकि उसको अगर ऊपर ब्रेक करेगा तो फिर लॉन्ग टर्म में हम लोगों को पचास साठ रुपये तक का भी टारगेट दे देगा। तो लॉन्ग टर्म का इसमें भी इन्वेस्टमेंट करना है, क्योंकि डेली कैंडल पे ये भी थोड़ा सा वीक दिख रहा है, बहुत दिन से साइडवेज है, क्योंकि इसने भी राइट इशू दिया था, राइट इशू कंप्लीट हुआ, उसके बाद इसमें भी गिरावट आई, तो वही बात है। अब थोड़ा सा इसको भी समय देना पड़ेगा आप लोगों को, तो थोड़ा लंबे टाइम फ्रेम का व्यू है और खरीद के आप होल्ड किए हो तो बिल्कुल होल्ड करिए, और नहीं तो लंबे टाइम फ्रेम के लिए खरीदारी करेंगे। एक अगला हम लोगों का शेयर आ जाएगा syncom formulation लिमिटेड, इसकी भी मैं वीडियो बनाता हूँ प्रतिदिन।
तीन परसेंट की तेजी मुहूर्त ट्रेडिंग में इसमें देखने के लिए मिली थी। मार्केट कैप के लिहाज से देखेंगे दो हज़ार करोड़ के मार्केट कैप वाली कंपनी है। अट्ठाईस रुपये का हाई है और नौ रुपये का लो है। पी रेशियो बहत्तर का ट्रेड कर रहा है, तो ठीक ठाक है। वहीं पे देखेंगे बुक वैल्यू तीन रुपये के आसपास है, तो सात आठ के बुक वैल्यू पे ट्रेड कर रहा है, थोड़ा सा दिक्कत है। आ, वहीं R O C R O E भी आठ से दस परसेंट के आसपास है, तो मीडियम में कह ले हैं हम लोग, उतना बहुत बढ़िया नहीं है, नहीं नहीं बहुत बुरा है। फेस वैल्यू एक रुपये के आसपास देखने के लिए मिल रहा है। अर्निंग पर शेयर उनतीस पैसे का है। डेट देखेंगे तो इकहत्तर करोड़ का है और रिजर्व की बात करेंगे तो एक सौ बानवे करोड़ का है। एफ आई आई की होल्डिंग बहुत मामूली सी बड़ी है। प्रमोटर की होल्डिंग पचास परसेंट है, तेरह परसेंट के आसपास, ग्यारह परसेंट के आसपास ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है। वहीं पे तीन साल का सेल्स ग्रोथ रेशियो एक परसेंट, तीन साल का प्रॉफिट ग्रोथ रेशियो इसका देखेंगे तो सात परसेंट माइनस में है। इस साल का सेल्स ग्रोथ रेशियो देखेंगे तो बाईस परसेंट है और इस साल का प्रॉफिट ग्रोथ रेशियो देखेंगे यहाँ पे हम लोग तो बत्तीस परसेंट देखने के लिए मिल रहा है। अब देखिए इसमें भी अगर हम लोग बात करेंगे इसके चार्ट के बारे में, इसका प्राइस परफॉर्मेंस के बारे में, तो इसका भी रिजल्ट नहीं आया है। और ओरिएंट ग्रीन का भी देखेंगे तो ओरिएंट ग्रीन का रिजल्ट मेरे हिसाब से ग्यारह नवंबर को आने वाला, और इसका रिजल्ट डेट जो है वो अभी अनाउंस नहीं हुआ है। जब ही इसका रिजल्ट डेट अनाउंस होता है मैं आप लोगों को अपडेट दूंगा, ठीक है ना। चौदह लाख इक्विटी शेयर इसमें टोटल ट्रेड हुए थे, पंद्रह लाख उसको कह लीजिए पंद्रह लाख, और तीन करोड़ रुपए के शेयर बाय सेल हुए थे और छाछठ सड़सठ परसेंट का डिलीवरी परसेंटेज देखने के लिए मिला था। शेयर लॉन्ग टर्म के एस एम के स्टेज वन में भी शामिल है, तो इसको भी देख लेते हैं। देखिए ये दस सितंबर दो हज़ार चौबीस को लॉन्ग टर्म के एस एम के स्टेज वन में शामिल हुआ था और तब से ये जो है यहाँ पे एक्टिव हम लोगों को देखने के लिए मिल रहा है। अब ये लॉजिक के हिसाब से दिसंबर में ग्यारह दिसंबर के आसपास इसका दस दिसंबर के आसपास रिव्यू होना चाहिए तीन महीने के बाद। तो अभी ये जो अक्टूबर तो एक महीना हो गया, नवंबर वाला दस तारीख आएगा तो दो महीना हो जाएगा, तो हो सकता है दूसरे महीने वाला रिव्यू इसका हो जाए। और वही मतलब आठ मतलब आठ नवंबर के आसपास शुक्रवार है, तो हो सकता है आठ नवंबर को नवंबर को इसका रिव्यू हो जाए, बाई चांस हो जाए, संभावना कम है, लेकिन नहीं तो दस दिसंबर के आसपास इसका रिव्यू होगा और ये बाहर आ सकता है लॉन्ग टर्म की लिस्ट से, ठीक है ना, क्योंकि क्राइटेरिया फिल कर चुका है, बस रिव्यू होना बाकी है। चार्ट पे अगर हम लोग बात करेंगे तो चार्ट पे इसमें भी कंडीशन ठीक है, लॉन्ग टर्म के लिए इसमें भी आप लोग रिस्क ले सकते हो, खरीदारी कर सकते हैं। चौंतीस पैंतीस रुपये तक का इसमें भी टारगेट मिलेगा, मैक्सिमम जो है वहीं चालीस रुपये तक का टारगेट मिलने की संभावना फिलहाल में अभी के लिए है। वीकली चार्ट अभी इसका स्ट्रॉन्ग है और डेली चार्ट भी स्ट्रॉन्ग है, तो इसमें इन तीनों शेयर में सबसे स्ट्रॉन्ग मुझे जो दिख रही है कंपनी वो यही दिख रही है, syncom formulation लिमिटेड। दोनों इसमें आप चाहो तो थोड़े छोटे टाइम फ्रेम के लिए भी खरीदारी कर सकते हैं, मतलब शॉर्ट टर्म तीन महीने छः महीने इस तरह के टाइम फ्रेम के लिए भी खरीदारी कर सकते हैं। ऊपर बस एक ही रेजिस्टेंस है इक्कीस बाईस रुपये का, जब ही ब्रेक होगा अट्ठाईस रुपये और चौंतीस रुपये के टारगेट के लिए मोमेंटम करेगा। तो देख लीजिएगा, वीडियो पसंद आया है लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।